आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमें दे रखा है रीड द फॉलोइंग पैसेज, ठीक है, and answer the following questions. तो सबसे पहला जो पैसेज है वो अपन देखते हैं। तो पैसेज दे रखा है consider the integral of the form I is equal to, ठीक है, e के power x into f x plus f dash x d x by the product rule, considering e के power x and f x as a first integral and e के power x into f dash x as a second one, ठीक है। तो वी गेट, अपन क्या यहाँ पे फाइंड आउट करते हैं, तो I is equal to e के power x into f x minus integration of f x plus f dash x d x is equal to e के power x f x plus c. ये तो हमारा एक नोन फॉर्मूला है, ठीक है, ये अपन जानते हैं, वही पैसेज में यहाँ पे इन्होंने बताया है। अब बोला है कि इस पैसेज के बेसिस पे अपन जो नोन integral अपन जानते हैं उसको, उस बेसिस पे अपन इसको हमें सॉल्व करना है, ठीक है। ये जो हमारा इंटीग्रेशन है और इसको सॉल्व करके बताना है आई किसके इक्वल होगा। यहाँ पे जो ऑप्शन दे रखा है चार ऑप्शन, ठीक है। देखो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले यहाँ पे अपन ई के पावर एक्स से दोनों को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो जो हमारा इंटीग्रेशन बनेगा वो बनेगा ई के power x I is equal to, ठीक है, ई के पावर एक्स टेन इनवर्स एक्स, ठीक है, डी एक्स। ये तो फर्स्ट इंटीग्रेशन बन गया। सेकंड अपन यहाँ पे ई के पावर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा ट्वाइस ऑफ ई के पावर एक्स इंटू एक्स, ठीक है, divide by one plus x square का होल स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। तो ये दो इंटीग्रेशन बन गया। अब अपन कंसेप्ट देखते हैं, ठीक है, कंसेप्ट। अगर मेरा इंटीग्रेशन एफ जी का करना हो तो इसका जो इंटीग्रेशन होता है तो f g dash is equal to, ठीक है, एफ जी माइनस इंटीग्रेशन, ठीक है, ये हो जाएगा इंटीग्रेशन एफ डैश जी, ठीक है, ये हमारा कंसेप्ट होता है। अब इसी के बेसिस पे अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है, ये जो इंटीग्रेशन है, तो हमारा यहाँ पे जो फर्स्ट इंटीग्रेशन है इसको अपन I one बोलते हैं, ठीक है, और इसको अपन आई टू बोलते हैं। तो I one मैं सॉल्व करता हूँ पहले, तो I one है हमारा ई के पावर एक्स इंटू, ठीक है, tan inverse x, tan inverse x d x, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोलता हूँ यानी कि एफ जो हमारा है वो हमारा टेन इनवर्स एक्स है, ऐसा अपन लिखते हैं, और जो जी डैश है वो हमारा मान लो ई के पावर एक्स है, ठीक है। तो हमें चाहिए होगा एफ और जी, यहाँ पे एफ और जी चाहिए होगा, तो जी यहाँ से देखें तो क्या आ जाएगा, जी का मतलब इसका जो इंटीग्रेशन होगा, यानी कि जी यहाँ पे और यहाँ पे हमारा इंटीग्रेशन ई के पावर एक्स का ई के पावर एक्स ही हो जाएगा, और यहाँ पे हमें चाहिए होगा एफ डैश, ठीक है। तो एफ डैश भी यहाँ पे अपन कैलकुलेट कर लेते हैं, तो एफ डैश हमें क्या मिलेगा, टेन इनवर्स एक्स का differentiation one upon one plus x square. तो इस इंटीग्रेशन का सॉल्यूशन हमारा क्या हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग एफ इंटू जी, यानी कि यहाँ पे एफ इंटू जी का मतलब क्या, ई के power x into tan inverse x, फिर माइनस क्या हो जाएगा, तो एफ डैश जी, तो एफ डैश हमें मिल चुका है one upon one plus x square, और जी हमें मिल चुका है ई के पावर एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे अपन लिख देंगे ई के पावर एक्स और डी एक्स, तो ये हमारा I one integration आ गया। सिमिलरली अभी आई टू को अपन सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो आई टू हमारा जो इंटीग्रेशन है वो हमारा क्या है, तो आई टू हमारा ट्वाइस ऑफ दिस, यानी कि तो आई टू अपन इसको बोल देते हैं, ट्वाइस को अपन छोड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आई टू है, या तो ट्वाइस को लिख लेते हैं तो ये हमारा ई के power x into x upon one plus x square का होल स्क्वायर डी एक्स है, ठीक है। तो ये हमारा आई टू है। अब इसको अपन सॉल्व करते हैं। देखो यहाँ पे मैं सबसे पहले इसका इंटीग्रेशन देखूँ, ये वाला जो पार्ट है हमारा, ठीक है, इस फार्मूला के अकॉर्डिंग अपन यहाँ पे अरेंज करते हैं। तो इस फार्मूले के अकॉर्डिंग अपन ने जो यहाँ पे फार्मूला पढ़ा है, ठीक है, तो इस फार्मूले के अकॉर्डिंग एफ यहाँ पे मैं मानता हूँ ई के पावर एक्स को, और ठीक है, और जी डैश मैं मानता हूँ x upon one plus x square का होल स्क्वायर को। तो यहाँ से अपन एफ डैश निकाले तो वो तो e to the power x आएगा, और यहाँ से अपन जी का वैल्यू निकाले तो वो हमारा किसका ये डिफ्रेंशिएशन है, तो ये डिफ्रेंशिएशन होता है वन अपॉन, ठीक है, twice of one plus x square का, ठीक है। इसका हम अपन डिफ्रेंशिएशन करें तो हमारा क्या आएगा, देखो नीचे का होल स्क्वायर बन जाएगा और ये फिर ऊपर से डिफ्रेंशिएशन होगा तो टू एक्स हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे टू कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ एक्स बचेगा, यानी कि ये वाला हमारा इसका डिफ्रेंशिएशन है, इसलिए अपन ऐसे लिख सकते हैं जी को, ठीक है। अब देखो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अपन क्या करेंगे, तो यहाँ पे हमारा इंटीग्रेशन का वैल्यू फिर क्या आ जाएगा, देखो इंटीग्रेशन का जो वैल्यू होता था वो हमारा क्या होता है, एफ इंटू जी, तो एफ हमारा ई के पावर एक्स है, ठीक है, ई के पावर एक्स, और जी हमारा ये वाला है, यानी कि माइनस में, ठीक है, twice of one plus x square, तो ये हमारा एफ इंटू जी आ गया, ठीक है। अब एफ इंटू जी और माइनस यहाँ पे क्या था हमारा integration of f dash g, ठीक है, और एफ डैश हमारा क्या था, ई के पावर एक्स ही था, ठीक है, और जी यानी कि जी का मतलब यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, ट्वाइस ऑफ, ठीक है, twice of one plus x square और ये डी एक्स, ठीक है। तो ये आ गया हमारा जी और माइनस में था तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। और इसको हमें टू से मल्टीप्लाई करना था, ठीक है, टू से मल्टीप्लाई देखो यहाँ पे टू था तो ये टू से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं अपन, तो आई टू हमारा अब क्या आ गया, आई टू अपन देखें तो आई टू हमारा बन चुका है यहाँ से, ठीक है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ये टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये बचेगा माइनस ई के power x divide by one plus x square, ठीक है, ये बचेगा फर्स्ट वाला टर्म, और फिर सेकंड टर्म इंटीग्रेशन ऑफ, ठीक है, प्लस में इंटीग्रेशन ऑफ ई के power x upon one plus x square और यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। अब जो हमारा आई था वो हमारा आई क्या था, I one plus I two था, ठीक है, तो I one plus I two अपन करते तो आई वन हमारा ये निकल चुका था, ठीक है, तो आई वन यानी कि हमें निकालना है आई, और आई के लिए हमें निकालना होगा I one plus I two, ठीक है। अब I one plus I two अपन करते हैं तो देखो यहाँ पे अपन ये टर्म देखें, ठीक है, आई टू में, और यहाँ पे आई वन में अपन ये टर्म देखें, ठीक है, दोनों हमारे सेम इंटीग्रेशन वाले, तो दोनों ये माइनस में है और नीचे वाला हमारा प्लस में, तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा सिर्फ ई के power x tan inverse x, ठीक है, तो ई के power x tan inverse x plus I two हमारा क्या बचेगा, तो ये वाला टर्म यानी कि माइनस में ई के power x divide by one plus x square, ठीक है, तो ये टर्म बचेगा, तो यानी कि दोनों से अपन कॉमन ले सकते हैं ई के पावर एक्स, ठीक है, तो ई के पावर एक्स कॉमन लूंगा तो अंदर क्या बचेगा, tan inverse x minus one upon one plus x square, ठीक है। तो इसका मतलब जो आई यानी कि इंटीग्रेशन का जो फाइनल आंसर है वो हमारा ये रहा, ठीक है। देखते कौन सा ऑप्शन करेक्ट है हमारा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे अपन देखें तो ऑप्शन नंबर वन देखो हमारा वही चीज़ लिखा हुआ है, यानी कि option one is correct answer for this question. Thank you. और ये जो प्लस सी लिखा हुआ है ये हमारा इंटीग्रेशन कांस्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमने इंटीग्रेशन किया है इसका एक कांस्टेंट अपन सी बोल देते हैं। इसको अगर मैं यहाँ पे सी वन बोल लूँ, ठीक है, ये जो हमारा यहाँ पे अपन सी बोलते हैं इसको, ठीक है, ये हमारा सी है। और I one और आई टू में, I one और आई टू में हमने यहाँ पे जो इंटीग्रेशन किया था उसका अगर मैं यहाँ पे सी टू बोल देता हूँ, ठीक है, आई टू का एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट सी टू है और I one का एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट मान लो हमारा सी वन है, ओके। तो इन दोनों को अपन ऐड करेंगे तो एक नया कांस्टेंट मैंने सी बोल दिया, तो वही ये हमारा सी लिखा हुआ था, ठीक है, क्वेश्चन के ऑप्शन में। This is the answer, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।